हेलो दोस्तों, welcome to my channel my Homemaking Journey by Aparna. Hope all are doing good. और आज के वीडियो में मैं शेयर करूंगी कुछ DIY organizers, recipes and much more. So stay tune till the end. तो किचन के लिए मैंने स्टोरेज बॉक्सेस लिए थे, सेवन पीस का सेट था, तो उसी का ये कार्टन बॉक्स है। बॉक्स को मैंने ऐसे स्लीपिंग में रखा है और मैंने मार्किंग कर ली है जितने हाइट का मुझे ऑर्गेनाइज़र चाहिए। तो दोनों एंड्स में मैंने मार्किंग कर ली है और स्केल की हेल्प से मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है और बस उसी लाइन पे मैं एक नाइफ़ की हेल्प से कट कर लूँगी, यानी दो बॉक्सेस रेडी हो जाएंगे। तो बहुत ही सिंपल ये ऑर्गेनाइज़र है और ये मैं बेसिकली फ्रूट्स वगैरह रखने के लिए बना रही हूँ और इसके कई सारे मल्टीपल यूजेस है। आप फ्रूट्स रख सकते हो, आप सोप वगैरह के डिस्पेंसर्स रख सकते हो, ऑयल के बॉटल्स वगैरह रख सकते हो, बच्चों के टॉयज़, बुक्स रख सकते हो। ऑप्शंस एंडलेस है। और इस पे अगर आपको पेंट करना है तो पेंट कर सकते हो, या फिर कोई भी टिश्यू या नैपकिन के जो कलरफुल पैकिंग पेपर्स आते हैं वो भी इस पे लगा सकते हो। तो पहले मैंने ऊपर की तरफ किया और अभी बॉक्स को खड़े रख के जो नीचे का बेस है वहाँ पे मैं कट लगाऊंगी और बस ये सिंपल सा जो बॉक्स है वो रेडी हो जाएगा। और ये जो बॉक्स है वो रेडी हो गया है, पर उसके साइड्स ओपन है तो ग्लू गन की हेल्प से मैं इसे ग्लू कर लूँगी और उसी तरह दूसरा भी पोर्शन मैं कट कर लूँगी। आपको जितना हाइट रखना है उसके अकॉर्डिंग आप मार्किंग करके कट कर सकते हो। तो इस बॉक्स से मैंने दो बॉक्सेस रेडी की है और वो जो साइड्स है ओपन के तो वो मैंने ग्लू गन की हेल्प से अच्छे से फिक्स कर दिया है और ये बॉक्स बिल्कुल रेडी हो गया है। और बॉक्सेस के अंदर मैंने टिश्यू पेपर लाइन किया है, दो टिश्यू पेपर्स लगाए हैं और इनमें मैं फ्रूट्स रखूँगी और इन्हें मैं रेफ्रिजरेट भी करूँगी। तो पहले तो मुझे डाउट था कि रेफ्रिजरेट करके शायद ये बॉक्सेस कहीं सॉगी ना हो जाए क्योंकि cardboard है।
मगर now it's two months I am using this boxes in the refrigerator, कुछ भी नहीं हुआ है, बिल्कुल वैसे का वैसे ही है। पहले मैं फ्रूट्स को ऐसे ही कवर्स में रखती थी, फ्रिज में बहुत ज़्यादा स्पेस लेता था और अनऑर्गेनाइज्ड दिखता था, पर अभी इनमें बहुत ही वो नीट और क्लीन दिखते हैं। कितने फ्रूट्स है वो भी दिखते हैं, ओपन रहते हैं, एरी रहते हैं और फ्रिज में बहुत स्पेस कम भी लेता है। तो you can also give it a try. तो चलिए अभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ dum aloo की रेसिपी। तो ये Cooker Dum Aloo की रेसिपी है जो डायरेक्ट बन जाएगी, बहुत ही क्विक बन जाएगी और इसे मैंने भी फर्स्ट टाइम ही ट्राई किया है, पर काफ़ी अच्छी और टेस्टी बनी थी और बहुत क्विक बन गई थी। तो रेसिपी आपके साथ भी शेयर करती हूँ। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे मैंने छोटे छोटे साइज़ के आलू लिए हैं और एक फोर्क की हेल्प से इसे कुछ कुछ तरफ मैंने ऐसे पंचर किया है। तीन टमाटर लिए हैं और ये मैंने एक हरा पेस्ट रेडी किया है, उसके लिए मैंने एक आधा प्याज लिया है। यहाँ यूएसए में प्याज काफ़ी बड़े होते हैं इसलिए मैंने आधा लिया है। अगर आपका छोटा एक ऑनियन हो तो आप वो ले सकते हो। दो हरी मिर्च, छोटा सा एक अदरक का टुकड़ा और थोड़े से धनिया पत्ता। तो इनका मैं एक अच्छा सा एक पेस्ट बना लूँगी। तो इसे हम डायरेक्टली कुकर में ही बनाएंगे। तो कुकर में थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा घी लिया है और तेल और घी गर्म होते ही उसमें डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा और सौंफ। अच्छे से सौटे कर लेंगे। फिर हमने जो हरा पेस्ट रेडी किया था जिसमें प्याज, हरी मिर्च, अदरक और धनिया पत्ता ऐड किया था, वो पेस्ट डाल के अच्छे से भून लेंगे ताकि उसका जो रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए और वो जो मसाला है अच्छे से थोड़ा थिक हो जाए। तो अच्छे से मसाले को तेल में भून लेना है। मसाला अच्छे से भून गया है तो ड्राई स्पाइसेस में ऐड किया है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर। अच्छे से एक बार एक क्विक मिक्स दे देंगे। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे अच्छा एक कलर आएगा सब्जी को। अगेन अ क्विक मिक्स और इसमें अभी मैं आधा कप के करीब पानी ऐड करूँगी, आधा ग्लास पानी, और मसाले को अच्छे से पानी में घोल लेंगे। फिर इसमें ऐड करूँगी स्वाद अनुसार नमक और इस ग्रेवी को एक बॉईल आने देंगे और एक बॉईल आने के बाद जो आलू हमने पंचर करके रखे थे वो इसमें ऐड करेंगे। बहुत ही सिंपल और क्विक ये सब्जी बन जाती है कुकर में इंस्टेंटली। तो do give it a try और काफ़ी अच्छे बने थे। यहाँ पे मैं सब्जी ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि नेक्स्ट डे लंच बॉक्स में भी मैं यही पैक करने वाली थी, तो यही सोच के मैंने क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। तो मसाले के साथ आलू को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस स्टेज पे अगर आपको और थोड़ा ग्रेवी चाहिए तो और थोड़ा पानी इसमें ऐड कर सकते हो।
और अभी मैं इसमें टमाटर का प्यूरी ऐड करूँगी। तीन टमाटर का प्यूरी ऐड किया है मैंने। अच्छे से टमाटर को ग्रेवी के साथ और आलू के साथ हम मिक्स कर लेंगे और एक बॉईल आने तक खुला ही इसे कुक करेंगे और एक बॉईल आने के बाद बस कुकर बंद करके इसमें तीन सीटी आने देंगे। अगर आपको आलूस बहुत ही सॉफ्ट चाहिए तो आप चार भी दे सकते हो, पर तीन काफ़ी है। मैंने तीन सीटी लगाई थी और आलू जो है वो परफेक्टली कुक हुए थे। और अगर आपके पास ये बड़े वाले आलू नहीं हैं तो जो अपने और नॉर्मल आलू होते हैं उनको भी ऐसे पीसेस में आप कट करके सेम स्टेप्स फॉलो कर सकते हो। और कुकर अच्छे से ठंडा होने के बाद हम इसे ओपन करेंगे। धनिया पत्ता से मैंने गार्निश की है और ये जो झटपट बनने वाले कुकर के Dum aloo है वो बिल्कुल रेडी है। बहुत ही स्वाद और यमी बने थे। बच्चों के लिए मैंने आलू थोड़ा स्मैश करके दिया ताकि उनको खाने में आसानी हो। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो और आप ये ट्राई करते हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिए। कमेंट्स में मुझे लिखिए कि आपको ये वीडियो, ये रेसिपी कैसी लगी, आज का व्लॉग कैसा लगा। और बस चाय बनाते वक्त मैंने थोड़ी सी मील प्रेप कर दी फटाफट। ये जो मिर्च थे उनको मैंने डंठल हटा के साफ़ कर दिए हैं। बस ऐसे काम करते वक्त आप जब कुकिंग हो रहा है तो आप वेट करते हो तो साइड बाय साइड साइमल्टेनियसली आप कुछ ना कुछ करते रहो तो वो टाइम यूटिलाइज़ हो जाता है और उसके लिए आपको अलग से एक्स्ट्रा टाइम नहीं निकालना पड़ता है। तो यहाँ पे सारे जो हरी मिर्च है उनको मैंने साफ़ किया है और ऐसे डिब्बे में टिश्यू में नीचे भी टिश्यू लाइन करती हूँ और ऊपर भी, तो अच्छे से वो रहता है, पानी उसमें नहीं जाता है। और बस वही स्टेप्स फॉलो करते हुए मैं यहाँ पे करी पत्ता को भी साफ़ करके डब्बे में स्टोर कर लूँगी। करी पत्ता बहुत यूज़ होता है, करी पत्ता और धनिया मेरे किचन में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, तो मैं एक साथ करी पत्ता के दो दो बंचेस ले आती हूँ। और वो जो सूखे हुए करी पत्ता है, कई बार तो मैं उनको मेरे हेयर ऑयल में या फिर जो है रिंस में करती हूँ, उसके लिए मैं यूज़ करती हूँ, तो कभी मैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस जो अच्छे फ्रेश लीव्स थे उनको मैंने डिब्बे में रखा है और वो ड्राइड लीव्स है उनको मैंने अलग से रखा है। और अब आती है अदरक की बारी। तो बस अदरक को भी इसी तरह मैंने ऊपर का जो उनका स्किन है वो हटा दिया है। अगर फ्रेश है तो मैं नहीं हटाती हूँ, पर थोड़े अदरक गीले गीले से थे तो ऊपर का जो मैंने स्किन है वो पील करके चॉप कर लिया था। तो उतना ही मैं चॉप करके रखती हूँ जितना मुझे एक हफ़्ते भर चाय के लिए लगेगा। तो ज़्यादातर अदरक चाय के लिए ही यूज़ होता है, तो इतना तो मेरे चार पाँच दिन काम आ जाएंगे। और जब ये ख़त्म होगा तो मैं और थोड़े से अदरक ऐसे ही कट करके रखूँगी।
और मैंने लास्ट व्लॉग में दिखाया था कि ये मैंने नए ऑयल डिस्पेंसर्स लिए हैं। ये पुराना वाला है, अभी जो मैं फिल करूँगी वो वाला। तो पैक ऑफ टू मैंने लिया था, तो वॉश करके मैंने रखा था। तो अभी एक में मैं मस्टर्ड ऑयल फिल करूँगी और दूसरे में ऑलिव ऑयल। और काफ़ी अच्छे ये बॉटल्स है, लीक प्रूफ है और दिखने वाइज भी, लुक वाइज भी और यूज़ करने के लिए भी बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है। काफ़ी अच्छे हैं, मुझे तो काफ़ी अच्छे लगे। तो बस ऑयल्स भी मैंने इसमें भर ली है। और मैंने फ्लावर पॉट में गुलाब के पत्ते रखे थे, पर वो पत्ते गिरने लगे थे, पर काफ़ी फ्रेश थे। तो मैंने सोचा चलो इसको ऐसे बाउल में पानी डाल के मैं रख देती हूँ। तो सारे पेटल्स को मैंने ऐसे बाउल में पानी भर के वो पेटल्स को ऐसे सजा दिया था। काफ़ी अच्छे और कलरफुल लग रहे थे। और बस जो मेरा सेंटर टेबल है वहाँ पे मैंने इसे डेकोरेट कर दिया था। तो और कुछ दिन ये इसमें पानी में फ्रेश रहेंगे। तो बस यही था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग, रेसिपी और Organizer DIYs मैंने शेयर किया है। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कंसीडर SBIRING। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, आपके कमेंट्स पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगेगा। प्लीज़ कंसीडर SBIRING। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ लिंक ज़रूर शेयर कीजिए, उससे मेरे चैनल को ग्रो करने में हेल्प होगी। सो डू सपोर्ट। और मेरे चैनल में कई सारे वीडियोस हैं, लगभग 230 वीडियोस हैं, जिसमें बहुत सारी कुकिंग रेसिपीज़ है, ट्रैवल व्लॉग्स है, रूटीन व्लॉग्स है, एनिवर्सरी सेलिब्रेशन व्लॉग्स है, लंच बॉक्स रेसिपीज़ हैं। तो ज़रूर आप चेक कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, stay happy, take care. Thank you so much for watching.